हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Unemployment Rate in India. तो ये मैंने गूगल में जाके इसको टाइप कर दिया है, अगर आप भी इसको टाइप करके देखना चाहते हो तो यहाँ पे देख सकते हो। Unemployment Rate in India करके आप सर्च करोगे तो जो टॉप पे आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 7.8% जो है वो मार्च के मंथ में इंडिया का Unemployment Rate था। बट रिसेंटली जो अप्रैल के मंथ में जो डेटा आया है, इसको जो मॉनिटर करने वाली एजेंसी है, तो यहाँ पे आप देख रहे हो centre for monitoring Indian economy, जे इसको जो है वो देखते हैं और इसकी रिपोर्ट को जो पब्लिश करते हैं कि इंडिया का Unemployment Rate कितना है और कौन-कौन सी स्टेट जो है वो किस रैंक पे स्टैंड करती है। तो प्रेजेंटली अगर हम देखेंगे तो कौन सी स्टेट किस रैंक पे स्टैंड करती है, जम्मू कश्मीर हमारा कहाँ पे स्टैंड करता है आपको ऑलरेडी पता है कि जम्मू कश्मीर तो हमेशा टॉप पे ही रहता है। अनएम्प्लॉयमेंट के केसेस में अगर हम देखें तो 3 4 5 2 3 1 नंबर ऐसा ही रहता है। तो अभी जो अप्रैल के मंथ में इनकी रिपोर्ट जो आई है तो उसमें जम्मू कश्मीर कहाँ पे स्टैंड करता है, तो इंडिया का पिछला मैंने आपको बता दिया कि इंडिया का जो पिछला था दोस्तों, तो वहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो था मार्च के मंथ में जो था ये आपका 7.8 था। तो अप्रैल के मंथ में इंडिया का क्या है तो वो भी देखते हैं। चलिए जल्दी से मैं आपको इन्हीं की वेबसाइट के ऊपर ले चलता हूँ। जैसे ही आप सर्च करोगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करोगे तो नीचे आपको ये वाली वेबसाइट जो है देखने को मिलेगी। तो ये वाली वेबसाइट के ऊपर आप क्लिक कर लीजिए। यहाँ पे जो है आपका जो यहाँ पे CMIE इनकी वेबसाइट है जो वाली ये centre for monitoring Indian economy. तो सीधा मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ इसके ऊपर। दोस्तों अब हम इनके वेबसाइट के ऊपर आ चुके हैं। तो centre for monitoring Indian economy यहाँ पे आप देख पा रहे हो, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि centre for monitoring Indian economy ये जो है प्राइवेट लिमिटेड, जे इस डेटे को जो है वो रिलीज़ करते हैं। तो हम लोग अप्रैल के मंथ में अगर हम देखें तो यहाँ पे इधर देखोगे आप तो Unemployment Rate फर्स्ट अप्रैल 2023 में अगर हम देखें तो इंडिया का कितना है, इंडिया का ओवरऑल जो है 7.7% है, जो अप्रैल के मंथ के फर्स्ट अप्रैल में इन्होंने जो भी जो डेटा दिया है तो 7.7% है। अगर हम अर्बन का देखेंगे तो Unemployment Rate 8.4% है और अगर हम इसके साथ ही रूरल का देखेंगे तो 7.4% है। तो ओवरऑल इंडिया का Unemployment Rate जो है वो 7.7% है। अर्बन रूरल का यहाँ पे मैंने आपको बता दिया अप्रैल के मंथ में। और यहाँ पे आप थोड़ा सा इस साइड देखोगे तो दोस्तों यहाँ पे पूरा इन्होंने आपको मार्च ये देखोगे आप तो अप्रैल जो है आपका अप्रैल 2022 से लेकर यहाँ पे इन्होंने जो बताया है आपको, तो ये अप्रैल 2022 से लेकर आपका जो है वो पूरा पूरा एक साल का इन्होंने यहाँ पे बताया है। तो ये आप जहाँ देख सकते हो कि अप्रैल मार्च 2023 में मैंने पीछे ही बात की है कि 7.8% इंडिया का था, जो पे यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि जो इंडिया का 7.8 यानी 80% था। अभी यहाँ पे जो दूसरी साइड अगर आप देखोगे इस साइड जाके, तो यहाँ पे इस साइड जब मार्च और अप्रैल के मंथ में इन्होंने बताया है, तो इस साइड अगर आप पूरा देखोगे तो यहाँ पे देखोगे आप 7.71% है, यानी थोड़ा सा 0.9% का जो है वो रिड्यूस हमें देखने को मिला है मार्च से लेकर अप्रैल के मंथ में जो Unemployment Rate India का है। इसके साथ ही अगर हम इसको स्टेट वाइज दोस्तों देखें तो ये एक पॉसिबल क्वेश्चन बन सकता है कि अप्रैल के मंथ में जहाँ आपको थोड़ा हर महीने इस वेबसाइट के ऊपर जाके आपको देखना है, क्योंकि मे बी कभी ना कभी क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिया जाए कि मार्च अप्रैल में 2-3-4 महीने का आप याद रख लीजिए तो काफ़ी रहता है। तो मार्च में जो था, अ, 7.80% था Unemployment Rate India का, जो कि अप्रैल में आके कितना हो गया, 7.71% हो गया। ओवरऑल अगर हम अप्रॉक्स वैल्यू में देखें इसको तो ये 7.7% लिखा जाता है। दोस्तों सबसे बड़ी बात है, इस साइड अगर आप स्टेट वाइज देखोगे इसको तो स्टेट वाइज जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम जम्मू कश्मीर की बात करते हैं, बट जम्मू कश्मीर के साथ ही पहले हम ये देख लेते हैं कि सबसे ज़्यादा जो है, अ, मैं इसको थोड़ा स-, अ, बड़ा करके हम सीधा जम्मू कश्मीर के ऊपर ही आते हैं। तो ये इस साइड मैंने इसको थोड़ा जूम आउट कर दिया है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हो इनकी वेबसाइट के ऊपर जाके जम्मू कश्मीर को देखते हैं तो ये रहा जम्मू कश्मीर। यहाँ पे आप खुद ही देख सकते हो कि जम्मू कश्मीर का Unemployment Rate जो है वो कितना है इस टाइम। अप्रैल में जो इनका रिसेंटली आया वो है 23.1%, जो कि थर्ड हाईएस्ट है। दोस्तों जी कितना है, थर्ड हाईएस्ट है। कहाँ पे, पूरी कंट्री का थर्ड हाईएस्ट है जी जो जम्मू कश्मीर का Unemployment Rate जहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो थर्ड हाईएस्ट के साथ साथ अगर हम देखें तो इसके ऊपर कौन सी स्टेट है जिनका है, तो एक आपका हरियाणा जो है, जो कि नंबर 1 पे है Unemployment Rate पे। यहाँ पे आप हरियाणा को देख सकते हो, हरियाणा का 26.8% Unemployment Rate है। और इसके बाद दूसरे नंबर पे दोस्तों जो आता है वो आता है राजस्थान। राजस्थान का अगर आप देखोगे यहाँ पे तो राजस्थान का अगर, अ, यहाँ पे आप देखोगे 26.4% है और 26.4% इत-, इनका है। इसके साथ साथ अगर ऊपर हमने हरियाणा का देखा तो हरियाणा का जो है वो कितना रहता है, हरियाणा का जो है 26.8% है। तो थोड़ा सा ही फर्क है, 26.8% जो है वो हरियाणा का है। अ, दूसरे नंबर पे हमारा जो है वो राजस्थान आता है जो कि 26.4 नंबर पे है। और तीसरे नंबर पे अनएम्प्लॉयमेंट के केस में हमारा जम्मू कश्मीर आता है जो कि तीसरा हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट है। अ, यूटी, अ, पे देखोगे आप, स्टेट पे देखोगे तो तीसरे नंबर पे अनएम्प्लॉयमेंट केस में आता है। तो जहाँ पे जब गवर्नमेंट अलग-अलग जहाँ पे अपने, अ, विचार जहाँ अपने व्यूज़ देती है कि हमने इतनी एम्प्लॉयमेंट, अ, को जन यहाँ पे जनरेट कर दिया, 25-30 हज़ार हमने ऑर्डर दे दिए हैं, 25-30 हज़ार रिक्रूटमेंट हम करने वाले हैं, तो अगर ये सारा हो ही रहा है तो फिर तीसरे नंबर पे जम्मू कश्मीर अनएम्प्लॉयमेंट के रेट में कैसे आ रहा है? तो ये यहाँ पे सोचने वाली बात है, आप लोग इसको खुद भी जो है एनालाइज कर सकते हो। और आप इस सारे Video को देखने के बाद क्या आपका क्या ओपिनियन है, नीचे कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आप वहाँ पे अपने कमेंट्स के जरिए जो है हमें बता सकते हो, अपने विचार जो है वहाँ पे रख सकते हो। अगर हम इसके साथ देखें तो कंट्री में कौन सी स्टेट या यूटी ऐसी है दोस्तों जो सबसे कम जिसमें अनएम्प्लॉयमेंट है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों दो आपको वो याद रखनी है जिनका एक परसेंट से भी कम है। एक तो यहाँ पे रहा छत्तीसगढ़ जिसका जो है ज़ीरो पॉइंट एट परसेंट अनएम्प्लॉयमेंट है। तो देखो यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट जो है ना के बराबर है, लगभग सारे ही लोग यहाँ पे अनएम्प्लॉयड हैं, जो कि ज़ीरो पॉइंट एट परसेंट मतलब बिल्कुल भी एक नॉर्मल रहता है। और इसके बाद अगर दूसरे नंबर पे देखेंगे हम तो छत्तीसगढ़ के बाद दोस्तों दूसरे नंबर पे जो रहता है जो है वो है दोस्तों उत्तराखंड। तो उत्तराखंड का भी अगर आप देखोगे तो इनका भी जो है वो कितना है, ज़ीरो पॉइंट एट परसेंट है। तो उत्तराखंड और छत्तीसगढ़ दो ऐसे स्टेट्स हैं दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो इन दोनों का बराबर ही है, zero point eight, zero point eight percent जो है अनएम्प्लॉयमेंट है, रेट है। और तीन मैंने टॉप पे बता दिए कि सबसे ज़्यादा जो है आपको हरियाणा में देखने को मिलेगा, उसके बाद दूसरे नंबर पे जो है सेकंड हाईएस्ट जो है वो आपको राजस्थान में देखने को मिलेगा, और तीसरे नंबर पे हमारा जो है वो जम्मू कश्मीर आपको देखने को मिलेगा। तो ये था centre for economic centre for monitoring Indian economy private limited. अगर आप भी इसकी वेबसाइट के ऊपर जाके देखना चाहोगे दोस्तों तो देख सकते हो। मैंने अपने से यहाँ पे कोई भी एडिटिंग नहीं की है, मैं सीधा इनकी वेबसाइट के ऊपर लेके ही आपको जो है ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ। अगर आप भी इसको यहाँ पे देखना चाहोगे तो आप इनकी वेबसाइट के ऊपर जाके इसको सर्च करके देख सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें, चैनल के ऊपर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें, नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें, आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए हैप्पी लर्निंग।